नमश्कार दोस्तों बहुत बहुत सवाकत आप सभी का अमारी यूट्यूब चैनल गुरुजी का स्कूल में तो कैसे आप सब दोस्तों आप तो जैसे रिजल्ट की बाहर से आवी है दिन में CGL का रिजल्ट अभी आई-वी का रिजल्ट आगया है आपका ठीक है तो ओल दिस कंडिट्स को धेर सारे शुब काम नहीं कॉंगरेश्विलेशन्स हमारे मित्रों का भी हुआ है और एक रिजल्ट और आपका जो आपका स्टेनोग्राफर ग्रेड सी एंड एग्जामेशन तो 2018 जिसका फाइनल रिजल्ट आ गया था 2020 में 18 नमबर को उसमें कुछ डिस्क्रि तो इसी आदार पे कंड़ेशन दी कि हमारे डिजल्ट में कुछ ने कुछ डिस्क्रिपेंस हैं कुछ ने कुछ दिक्कते हैं हमारे स्लेक्शन होना चाहिए था जो कि नहीं हुआ है तो इसी को मदे नजर दखते हुए सेंडर लिजल्ट ने भी रिपोर्ट किया कमिशन को कि ठीक है आपके रिजल्ट में कुछ न कुछ दिक्कत है और ये रेक्टिफाइग की जाएंगे जो की रेक्टिफाइग की गई ठीक है एंड 19 कंडिट के रिजल्ट पे एफेक्ट पड़ा है ये उन 19 कंडिट के नाम है जिनकी रिजल्ट पे एफेक्ट पड़ा है ठीक है किसी का अलोकेटट पोस्ट चेंज हुए है जैसे रभी कुमार जी का z6 अधरि ओर 18 में जो difficresser में गहीं मधूरी राय और नेरज कुमार पांडिजी जिनके रोल नं पर धिए गहे हैं पहले not qualified थे यह qualified होगे दी 36 एंद डी 11 पोस्ट कोड में बढ़ जो पियूश कुमार और सुमित कुमार जी थे पहले qualified थे बट अब यह not qualified है due to some reasons जो result में दिक्कत थी गड़बरती उसको rectify करने बाद यह पता चला है ठीक है एंड जो new cutoff है यह इस परकार है कि आपकी अलग-अलग जो cutoff change हुई है जिन जिन में चेंज आया है सरफ वही इन्होंने mention की है ठीक है D36 के लिए D28 के लिए और D36 के लिए UR D28 के लिए आपकी OBC D25 OBC D11 शायद यह ESM है and mainly OBC and UR के लिए यह तो यह आप देख सकते हैं यह तो बात होगी आपकी stenographer grade C and D examination 2018 के rectified result की मतलब जो revised result है वह ठीक है अभी जो आपका IBACA क्योंका टार्मन का result आया है ठीक है जो आपका exam हुआ था फरवरी 1820 से 2021 में आपका हुआ है मेरा नहीं हुआ था है मैंने नहीं दिया था and इसमें काफी candidate selection पाया हुई टायर वन में टायर टू के लिए जो कि टायर टू आपका descriptive होने वाला है 30 नंबर का SM 20 नंबर का आपका precise writing जो भी आपका आता है ठीक है तो धेल सारी कि उन्होंने इतनी मेहनत की और यहां तक वह पहुंचे हैं and आपको एक बात बताना चाहेंगे हम हमारा टेलिग्राम ग्रूप है मारे साथ ही कहा जो हमारे ग्रूप के मेंबर है में जो हमारा ग्रूप है टेलिग्राम ग्रूप उसके मेंबर है तो उन्होंने टायर 2 के लिए थीक है टायर 2 के वारे में इनकी instruction देख लेते हैं Candidates mark OBC, SC, ST, EWS in the unreserved candidates have qualified in their merit without availing. जो UR category के candidates में, जिनके साथ ये लिखा गया है नो, OBC, SC, ST, EWS, ये UR standard पे qualify किये गए हैं, जिन्होंने age relation claim नहीं किया है. ठीक है, reserve category का, टाय टुक है, exam का date, time वगारा जो आपको email या SMS से आपके email ID या, mobile नुमर पे भेज दिया जाएगा, due course में, जब भी आपका आएगा, काफी कोशिश की गई भी, reserve कोई दिक्कत नो, अगर कोई भी दिक्कत आती हैं, जल्द से जल्द आप, इन्फोर्म करें कि हम अगे जो भी आने वाले हैं, subsequent आपके टाय टाय ट्री एग्जाम, उस पे डिपेंड करेंगा, आपका final law, completion of return, job की verification बगारा सभी, उन पे डिपेंड करेंगा, आपका final selection, अभी देखते हैं, जो हमारा telegram group है, वो क्या है, यह हमारे एक साथी ने बनाया है, सज जैन जी, तो इनका यही कहना कि अभी तक कोई existing group नहीं है, tire two के लिए, descriptive के लिए, अगर आप tire two के बहतर त्यारी करना चाहते हैं, तो इस group से जुरूर जोड़े, हम भी यहाँ पे आपको मिलेंगे, and आप हमारे main group से जोड़ सकते हैं, जो telegram का main group है, ठीक है, दोनों group के link आपको description box मि main group है, ठीक, और यहाँ पे आपको दूसरा group मिल जाएगा, तो आप दोनों group join कर सकते हैं, अगर आपको कोई doubt है, normal, आप candidate हो, IBA सही है, नहीं हो, तो आप हमारा doubt group join कर ले, और join जरूर कर ले, IBA भी आप candidate हो या नहीं हो, तो वो जरूर जरूर करें, साथी यह group भी आप join करे झाले, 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 झाले